हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल SuperAlamTechnical में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बिना मशीन के कॉम्बो बनाने का तरीका बताने वाला हूं। तो दोस्तों ये वीडियो उन्हीं के लिए है जिनके पास मशीन नहीं है। आप इस तरीके को फॉलो करके बहुत ही आसानी से कॉम्बो बना सकते हैं। तो दोस्तों इसमें ओनली आपको एक बबल रिमूवर चाहिए और एक सिलेंडर चाहिए साथ में। तो दोस्तों जिसकी प्राइस लगभग अगर बढ़िया क्वालिटी का भी लोगे ना आप, तो दोनों चीज़ें अट्ठारह हज़ार के आसपास आ जाएगी। आप ये दोनों चीज़ों के माध्यम से बहुत ही आसानी से कोई सा भी कॉम्बो बना सकते हैं। बाकी आप वीडियो देखोगे ना पूरा तो बहुत ही आसानी से समझ जाओगे किस तरीके से मैंने कॉम्बो बनाया, एक एक तरीका प्रॉपर तरीके से मैंने डिटेल से बताया आपको। और दोस्तों वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, चैनल पर नया आया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर देना। और दोस्तों हमारे चैनल पे बहुत जल्द एक लाख सब्सक्राइबर कंप्लीट होने वाले हैं। तो दोस्तों हमारा एक गिव अवे आने वाला है। तो दोस्तों गिव अवे में पार्टिसिपेट करने के लिए जैसे ही हमारे एक लाख सब्सक्राइबर हो जाते हैं, मैं अपने चैनल पे एक वीडियो डालने वाला हूँ जिसमें मैं जो भी गिफ्ट आपको देने वाला हूँ ना, फर्स्ट नंबर का गिफ्ट तो ये है कि मैं एक रोटरी सेपरेटर देने वाला हूँ, यूनिवर्सल रोटरी सेपरेटर आता है वो देने वाला हूँ फर्स्ट नंबर विजेता को दोस्तों। तो दोस्तों गिव जैसे ही मैं वीडियो डालूंगा उसमें आपको एक कमेंट करना है चैनल से रिलेटेड जो भी अच्छा बुरा लगता हो। बाकी दोस्त वीडियो में मैं आपको एक सारी चीज़ें बता दूंगा पार्टिसिपेट किस तरीके से करते हैं। तो दोस्तों फटाफट एक लाख सब्सक्राइबर करा दो और वो गिव अवे एक्टिवेट हो जाएगा दोस्तों। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। जैसा कि दोस्तों आप देख पा रहे हैं मेरे पास हॉनर का एक मोबाइल है जिसकी मैं पंचिंग बिना मशीन के आपको करके दिखाने वाला हूं। तो दोस्तों जिसमें हमारी टच वगैरह आप देख पा रहे हैं प्रॉपर तरीके से काम कर रही है और बनाने के बाद भी मैं आपको कंप्लीट डिस्प्ले चेक करा के दिखाने वाला हूं। इसलिए दोस्तों मैंने स्टार्टिंग में ही आपको डिस्प्ले चेक करा के दिखाई है। तो दोस्तों ये हमारी इस पर टच लगी हुई है और ये टच वगैरह का पत्ता हटा देता हूँ। और दोस्तों मैं डिस्प्ले पे एक बार साइन कर लेता हूँ। आप में से कई सब्सक्राइबर बोलते हो आपने चेंज कर ली डिस्प्ले, मोबाइल चेंज कर लिया, तो दोस्तों ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। जो चीज़ रहता है वही चीज़ मैं दिखाता हूँ। जो मेरा डॉट वाला वीडियो था ना उसमें भी किसी ने कमेंट करा था कि आपने लास्ट में मोबाइल चेंज कर लिया, डॉट नहीं निकले, आपने धोखेबाजी करी है। तो दोस्तों ऐसा नहीं है, उसका कंप्लीट डॉट निकला था। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने साइन इस तरह इसलिए कर रहा हूँ कि आपको धोखा ना हो, आपको पूरा विश्वास रहे। तो दोस्तों इसलिए मैंने साइन वगैरह कर लिया है और डिस्प्ले को अच्छे से क्लीन करा। तो दोस्तों बिल्कुल प्रॉपर तरीके से आपको डिस्प्ले को क्लीन करना है, उसके बाद ही ओ सी ए लगाना है। दोस्तों जि-, जितनी अच्छी आप क्लीनिंग करेंगे उतनी ही फिनिशिंग से आपका ओ सी ए लगने वाला है। तो दोस्तों ओ सी ए लगाने का तरीका देख पा रहे हैं, हल्का सा मैंने नीचे हल्का हल्का टच कर लिया पहले ही, जिसकी वजह से आपका ओ सी ए बिल्कुल सीधा लगने वाला है दोस्तों।
इस तरीके से मैंने इसका ओ सी ए लगा लिया है। अब जो इसको वेस्ट ओ सी ए साइड की, उसको आपको धारदार ब्लेड की सहायता से बहुत ही आसानी से काट लेना है दोस्तों। ये तरीका बहुत ही आसानी से आप भी फॉलो कर सकते हैं। तो दोस्तों जो बिना मशीन के अगर आप कॉम्बो बनाना चाहते हैं, ये तरीका उन्हीं के लिए है जिनके पास कंप्लीट सेट मशीन ख़रीदने का बजट ना हो। तो दोस्तों जिनके पास बजट ना हो वही इस तरीके को फॉलो करें। बाकी जिसके पास बजट है वो कंप्लीट मशीन ही ख़रीदना दोस्तों। बाकी जिनके पास बजट नहीं रहता है उनके लिए ये वीडियो मैंने बनाई है। तो दोस्तों इस तरीके से जो टच की जो पन्नी थी मैंने हटा ली है। अब जो डिस्प्ले की जो वेस्ट पेपर होती है कड़क पन्नी, उसको मैंने हटा लिया है। तो दोस्तों इस पर मैं आइडिया से डिस्प्ले को इसलिए रख रहा हूँ क्योंकि ये आइडिया बिल्कुल प्रॉपर है। अगर आप टच पे सर्किट देखते हैं ना तो बिल्कुल उस तरीका मतलब चारों तरफ बॉर्डर बनी हुई थी डिस्प्ले रखने की, तो उस हिसाब से मैंने इसको प्रॉपर तरीके से रख लिया है। अब दोस्तों जैसा कि आपने देख पा रहे हैं, मैंने डिस्प्ले को नीचे से पकड़ा हुआ है, नीचे से चिपक की नहीं है डिस्प्ले। तो दोस्तों ऊपर से आपको इस तरीके से अपने हाथों से डिस्प्ले को इस तरीके से चिपकाना है। दोनों साइड से प्रेशर देके आपको पूरी कंप्लीट डिस्प्ले पे इस तरीके से पंचिंग करनी है। मतलब इसमें जो पंचिंग करने का तरीका है ना, हाथों से आपको पंचिंग करनी है। और नीचे से मैंने डिस्प्ले को अपने हाथों से रोक रखा है, टच होने नहीं दे रहा हूँ एक दूसरे से डिस्प्ले और टच को। तो दोस्तों नीचे से आपको इस तरीके से पकड़ के रखना है जब तक आप नीचे ना पहुँच जाए। अगर आप नीचे से छोड़ देंगे ना तो वैसे ही कंप्लीट डिस्प्ले चिपक जाएगी। फिर आप पंचिंग हाथ से करेंगे ना तो कहीं मोटे बबल ले जाएंगे, कहीं पतले रह जाएंगे, इसलिए आपको डिस्प्ले को नीचे से पकड़े रहना है। अभी मैं आगे वीडियो में दिखाऊंगा किस तरीके से मैंने डिस्प्ले को पकड़ रखा है। देख पा रहे हैं नीचे से हवा में है डिस्प्ले। इस तरीके से आपको हवा में ही रख के डिस्प्ले को पकड़ना है जब तक कि आप नीचे ना पहुंच जाए, जब तक एलसीडी को नहीं छोड़ना है। इस तरीके से दोस्तों अपने हाथों से आपको प्रॉपर तरीके से पंचिंग करनी है। ये तरीका आप किसी भी एलसीडी में फॉलो कर सकते हैं दोस्तों, आपके हंड्रेड एंड वन परसेंट बबल निकल जाएंगे। अगर आपने पंचिंग अपने हाथों से कर रहे हैं और उसमें नाम मात्र के बबल रह रहे हैं तो बहुत ही शानदार तरीके से आपके सारे बबल निकल जाएंगे दोस्तों, इसकी मैं गारंटी देता हूं दोस्तों। और दोस्तों एक बार मैं फिर कह देता हूँ, ये तरीका उन्हीं के लिए है जिनके पास मशीन ख़रीदने का बजट नहीं है, क्योंकि ये तरीका आप फॉलो कर कर ओनली फ्लैट डिस्प्ले तो बना लेंगे लेकिन एज वाली डिस्प्ले नहीं बना सकते हो दोस्तों। एज वाले के लिए आपको प्रॉपर तरीके से मशीन ही लेनी पड़ेगी तो ही आपकी प्रॉपर तरीके से पंचिंग होने वाली है। एज वाली डिस्प्ले में आप पंचिंग हाथों से नहीं कर सकते, फ्लैट वाली डिस्प्ले में आप फिर भी कर सकते हो।
इस तरीके से आप, अगर आपका बजट नहीं है और आप ओनली बबल रिमूवर और सिलेंडर लेना चाहते हैं तो ही लें। अगर आपका बजट सही है दोस्तों तो तो आपको कंप्लीट मशीन ही लेनी चाहिए। मेरी रिकमेंडेशन तो यही है दोस्तों। बाकी जो ये तरीका मैंने आपको बताया वीडियो में, आप इसमें super AMOLED display, TFT display और सारी डिस्प्ले बहुत ही आसानी से बना सकते हैं, चाहे वो नोच वाली हो चाहे वो डिस्प्ले होल वाली हो। इस ये तरीका फॉलो करके आप बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। तो दोस्तों आपने देखा मैंने कंप्लीट इसकी हाथों से पंचिंग कर ली है और इसमें नाम मात्र के बबल रहे हैं। तो दोस्तों अगर आपने पंचिंग करने में हाथों से जो पंचिंग कर रहे हैं उसमें नाम मात्र के बबल हैं तो आपके बबल बहुत ही आसानी से बबल रिमूवर से निकल जाएंगे। तो दोस्तों आप कोशिश करना आपके बबल जो है ना पंचिंग हाथों से जितनी बेस्ट हो उतनी उतना ही बेस्ट कर लें। तो दोस्तों इस तरीके से मैंने इसको बबल रिमूवर में डाल दिया हीटिंग मोड पे, और इसको लगभग आपने देखा मैंने चौदह मिनट के आसपास चलाया है, क्योंकि मैं बबल रिमूवर में एलसीडी को डाल के भूल गया था। बाकी आप इसको पाँच से दस मिनट भी चला सकते हो दोस्तों। तो दोस्तों इस तरीके से हमारी जो बबल है कंप्लीट प्रॉपर तरीके से निकल गए हैं। तो एक बार मैं इसकी पन्नी आपको हटा के दिखाता हूँ, फिर इसको ऑन भी करके दिखाता हूँ कि हमारी डिस्प्ले किस तरीके से बनी है। तो दोस्तों आप देख पा रहे हो एक बहुत ही शानदार पंचिंग हुई है। इस तरीके की पंचिंग हुई थी, मतलब इस तरीके से बबल निकल गया जैसे कि मैंने इसको मशीन से ही बनाई है दोस्तों। आप भी ये तरीका फॉलो करके बहुत ही आसानी से कोई सी भी फ्लैट डिस्प्ले को बना सकते हैं, एज को छोड़कर। अगर आपको एज डिस्प्ले भी खरीद बनानी है तो आपको प्रॉपर मशीन लेनी ही पड़ेगी दोस्तों। तो चलिए दोस्तों एक बार मोबाइल को ऑन कर लेते हैं और इसकी टच वगैरह भी मैं आपको एक बार चेक करा के दिखा देता हूँ। तो दोस्तों मैंने हाथों से पंचिंग करी, हाथों से इतना आपको प्रेशर नहीं देना है कि डिस्प्ले ही टूट जाए, आपको इतना ही प्रेशर देना है अपने हाथों से कि आपकी पंचिंग प्रॉपर तरीके से हो जाए हाथों से ही। तो दोस्तों हमारी डिस्प्ले भी बिल्कुल परफेक्ट है, पंचिंग भी बहुत ही शानदार हुई थी, बबल भी प्रॉपर तरीके से निकल गए हैं। तो दोस्तों ये तरीका बिल्कुल जेन्युइन है, आप इस तरीके को फॉलो कर सकते हैं। तो दोस्तों हमारी टच वगैरह भी प्रॉपर तरीके से काम कर रही है। तो दोस्तों वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो मैं अपने चैनल पर लाता रहूँगा और आपको कुछ ना कुछ फ़ायदा मिलता रहेगा मेरे चैनल के थ्रू। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं एक नए वीडियो में। तो दोस्तों आपने देखा मैंने किस तरीके से बहुत ही आसानी से कॉम्बो बनाया है, बिल्कुल हाथों से किस तरीके से पंचिंग करी और उसके बाद उसको बबल रिमूवर में डाल के कितनी आसानी से बबल निकाल लिया है। अगर आपके पास मशीन नहीं है, अगर आप ये तरीका फॉलो करना चाहते हैं तो आपको लगभग सोलह से अट्ठारह हज़ार रुपये के आसपास खर्चा करना पड़ेगा। अगर बढ़िया क्वालिटी का बबल रिमूवर लेते हैं और सिलेंडर लेते हैं तो आपके सोलह से अट्ठारह हज़ार के आसपास का खर्चा आ जाएगा। अगर आप वो लेकर भी अपना काम चलाना चाहते हैं तो चल सकता है दोस्तों। अगर आपका बजट नहीं है दोस्तों तो ही ये चीज़ करना, अन्यथा ना करना दोस्तों। अगर आपका बजट नहीं है तो आप ये बबल रिमूवर और सिलेंडर लेकर भी अपना काम चला सकते हैं दोस्तों। बाकी मेरे ज़्यादा रिकमेंडेशन यही है कि आप पूरा कंप्लीट सेट ही ख़रीदें तो ज़्यादा बेस्ट रहेगा, क्योंकि जो ये तरीका जो मैं बताया मैंने, कभी-कभी इसमें बबल ज़्यादा भी रह जाते हैं तो उस कंडीशन में आपको थोड़ी प्रॉब्लम होगी दोस्तों। इसलिए मेरा रिकमेंडेशन यही है कि अगर आपके पास बजट ना हो तो ही इस तरीके को फॉलो करना दोस्तों। अगर बजट आपका सही है तो कंप्लीट मशीन ही लेना दोस्तों।